तो इस मूवी के स्टार्टिंग ड्रैकुला के मैंसन से होती है जहां में दिखाया जाता है कि मॉंस्टर फैमिली ने उसे पिछली मूवी में फ्रीज कर दिया था फिर हम वहाँ पर एक अजीब सी लड़की को देखते हैं जो मैंसन में आकर ड्रैकुला को ठीक कर देती है और ये ड्रैकुला को पकड़ने का काम भी उसे मैडुकस और मुरलिन नहीं दिया था और अब उसका नेक्स टार्गेट यागा नाम की एक रिच लड़की को पकड़ने का था जो मॉंस्टर फैमिली के साथ ही रहती थी और ये टार्गेट भी उसे मैडुकस और मुरलिन ने दि और उसकी सबसे बड़ी इंस्पिरेशन अस्टार्स फैमली थी, वो बहुत ट्राई करता है, लेकिन वो एमुलेट के मैजिक को कंट्रोल नहीं कर पाता, तभी उसकी सिस्टर वहाँ पर आती है और वो बताती है कि मैक्स का एक फ़नी वीडियो वाइरल हो गया है, और सब है कि यागा और रेंफिल के साधी हो गई है, फिर हम देखते हैं कि फ्रंक और रेमा साधी में जाने के लिए तयार होते हैं, तभी मैक्स एमुलेट के मैजिक की वज़े से अपने आपको बहुत अमीजिंग लुक दे दीता है, और वो सारे वहाँ से चर्च की और निकल जा का दर्वाजा बंद कर रहा होता है, तब उसका बलेजर उसमें फर्ज जाता है, और वो नीचे गिर जाता है, और जैसे ही वो नीचे गिरता है, एमुलेट से किया हुआ मैजिक का अशर खत्म हो जाता है, और वो वापस से अपने पुराने लुक में आ गया था, और उसके स था पिसके साथ ही जाने लगता है तबिकुता ही comunque फैंटर फैमिली चर्च में आते हैं और वहाँ पर वह यागा और रैंफिल से मिलते हैं और फिर मैक्स की सिटर वहाँ बहुत सारी फोटोस क्लिक करवाती है लेकिन जब वो फोटो क्लिक कर रही होती है तो फोटो के साइड म में कुछ पता करती उससे पहले मीला अश्टार वहां आ जाती है और साथ में उसका ड्रोन भी और वो अपने ड्रोन में यागा को बंद कर देती है लेकिन फिर रेंफिल भी उस ड्रैगन पर लटक जाता है जिससे वो भी उसके साथ ही जाने लगता है तब ही मैक्स उसके आइडिया आता है कि वो एमुलेट की हेल्प से अपने आपको मौस्टर में बदल सकता है और फिर वो अपने आपको एक मौस्टर में बदलना सुरू कर देता है तब ही उसकी फैमली उसे रोकने जाती है लेकिन उस पावर की हेल्प से सारे वापस से मौस्टर फैमली में ब बताते हैं कि इस बार उसे स्कॉटलेंड से लोकनेस मॉंस्टर और हिमालिया से एटी को पगड़ कर लाना होगा, वो मॉंस्टर को पगड़ने के लिए मिला को एक स्रिंज गन देते हैं, उस गन से किसी भी चीज को छोटा किया जा सकता था, तभी मिला उस गन को रेंफिल पे कहती है, लेकिन मैक्स बोलता है कि ये तभी बदलेगा जब हम सब एक साथ खुस होंगे, और मैक्स उन्हें अपनी इस पावर का फाइदा उठाने को बोलता है, और वो कहता है कि हम इस पावर की मदद से यागा और रेंफिल को बचा सकते हैं, पूरी मॉंस्टर फैमली भी के लिए तयार हो जाती है, मैक्स एमूलेट से उन्हें ढूनने की कोसिस करता है, और उससे उन्हें मिला की लोकेशन के बारे में पता चलता है, लेकिन जब से मिला से वो मिला था, वो उससे बहुत इंप्रेश्ट होता है, लेकिन एमा के कहने पर वो पता लगा लिता है कि म मैक्स ही अब हम सब को उड़ा कर स्कॉर्ट लैंड ले जाएगा वो उन्हें लेकर अपने फ्रेंड सेने के फार्म पर जाती है जहां वो ड्रैकुला के प्रैवेट जेट को देखते हैं एमा उन्हें बताती है कि यह हमने काफी टाइम से यहां पर छुपा कर रखा था ताकि जरूरत पढ़ने पर इसका यूज किया जा सके मैक्स प्रैवेट जेट को स्टार्ट कर रहा होता है तभी उन्हें पता चलता है कि ड्रैकुला ने तो उसमें वाइस एक्टिवेटेड आ एक्सपेरिमेंट के लिए मिला का यूज कर रहे थे और अब मॉंस्टर फैमली भी वहाँ पर पहुंच चुकी थी तभी वहाँ पर उन्हें मिला का स्टार कॉप्टर दिखाई देता है और इसे देखकर वो समझ जाते हैं कि मिला यहीं कहीं है तभी वहाँ पर उन्हें मिल दिखाई देती हैं और वो सब मिलकर उसे पकरने जाते हैं लेकिन वो अपनी चालाकी से सब को 2 मिनिट में निस दियु लिए रिख में kys जाती है लेकिन मैक्स के सांस रुकने के कारण वो उससे ज़्यादा देर तक सामना नहीं कर पाता तब ही मीला उस मॉंस्टर को स्रिंग करके उसे अपने साथ लेकर निकल रही होती है तब ही उसकी नजर मैक्स पर परती है और मैक्स डूबता हुआ नीचे की तरफ जा रहा था वो मैक्स को बचा कर बाहर ले आती है और फिर वही मैक्स को पता चलता है कि वो तो स्टार्स की बीटी है और उसे ये हैरानी होती है कि आखिर अस्टार्स फैमली ने मिला को दुनिया से छुपा कर क्यों रखा मैक्स उसके बारे में मिला से पूचता है लेकिन मिला कहती है कि मेरे पैरेंट्स मानोता कि भलाई के लिए ये सब काम कर रहे है और ये मॉंस्टर भी उसी मिसन का एक हिस्सा है ये सब कहकर वो वहां से निकल जाती है पर मॉंस्टर फैमली उस जेट से उसका पीछा करनी को कहते है और वो जेट सीधा उन्हें हिमाले पर ले आता है जहां उनका सामना एक नाराज येटी से होता है जो उन पर हमला करने वाला होता है पर उससे पहले उसकी नजर फ्रैंक पर पड़ती है और वो उसे अपने जैसा लगता है और इसके बाद वो दोनों मिलकर मस्ती करने लगते हैं तब ही हम देखते हैं कि मिला वहाँ पर आ जाती है जो येटी को स्रिंग करके गलोब में बंद करके जाने लगती है पर मॉश्टर फैमिली उसे रोकने की कोसिस करते हैं लेकिन इससे पहले वहाँ बर्फ का तूफान आ जाता और मिला जाकर खाई में लटक जाती है और वो उससे नीचे ही गिरने वाली थी लेकिन मैक्स वहां कर मीला को अपने फैमिली के साथ मिलकर एक रसी की मदद से बचा लीता है और यहां पर सब देखकर ऐसा लगता है कि मीला सायद मैक्स को पसंद करने लगी है लेकिन तभी उसे अपना मिसन याद आ जाता और वो वापस हेटकौर्टर के तरफ जाने लगती है जाते हुए मैक्स उससे अपने पैरेंट्स के प्लैन के बारे में बताने को कहता है ताकि मीला इंस्योर कर सके इसमें कुछ गलत नहीं है मीला वापस आकर अपने पैरेंट्स से जिद करती है और कहती है कि मुझे भी आपके मिसन के बारे में जानना है जिसके वज़े से मुरलिन मीला पर नाराज होती है लेकिन मेडुकस मान जाता है और वो उसे अपने साथ आने को कहता है वो लोग एक पैलेट की मदद से आसमान में बने एक लैब में आते हैं जहाँ पर उसके पैरेंट्स ने सभी मॉंस्टर को कैद करके रखा हुआ था वहाँ वो मीला को बताते हैं कि यहाँ पर मॉंस्टर सद्यों से जिंदा है और वो बताते हैं कि इनकी लाइफ इनरजी यूज करके हम इनसानों को भी अमर बना सकते हैं आगे मेडुकस मीला को यह यकीन दिलाता है कि इससे मॉंस्टर की जान को कोई खत्रा नहीं है और मीला फिर से एक बार उनकी बातों में आ जाती है जिसके बाद वो अपने लाश्ट मॉंस्टर को पगड़ने के लिए निकल जाती है और मेडुकस को लगता है कि अब वो ज़्यादा सवाल नहीं पूछेगी और इसके बाद वो मॉरलिन को अपना टेस्ट सब्जेक्ट दिखाता है दुसरी तरफ हम मॉंस्टर फैमली को देखते हैं जो यागा और रेंफिल के ना मिलने से बहुत जादा परिशान थे परेमा दोबारा से उस एमुलेट में मीला को ढूणने को कहती है और दोबारा से उसी एमुलेट में मीला की लोकेसन दिखती है जहां मिला टोरा टोरा नाम के एक आईलेंड पर जा रही थी और तुरंती मॉंस्टर फैमली टोरा टोरा आईलेंड पर पहुंच जाते हैं और वहाँ जाकर वो देखते हैं कि मिला मॉंस्टर को डून रही है मैक्स उससे मिलने जाता है ताकि एस्टार्स के प्लैन के बारे मों वो उससे जान सके लेकिन मिला उसे कुछ भी बताने शे मना कर देती है और कहती है कि उसे अपने पैरेंट्स पर बहुत ज़्यादा यकीन है ये सुनकर मौस्टर फैमली उसे पकड़ने की तैयारी करती है लेकिन तभी उनके पीछे एक बहुत बड़ा गोरिला आ जाता है और हमें पता चलता है कि मिला इसे ही यहाँ पर पकड़ने आई थी तभी मिला उसे स्रिंक करने के लिए गन का यूज़ करती है लेकिन उसे पता चलता है कि मैक्स ने उस गन को किसी तरह से चुरा लिया है तभी गोरिला वहाँ पर आकर मैक्स की मदर को हाथ में पकड़ लीता है और इससे पहले कि वो उन्हें कोई नुकसान पहुँचा था वहाँ पर उनके फैमली बैट्स अपनी म्यूजिक बजाने लगते हैं और वहाँ पर उन्हें पता चलता है कि म्यूजीक ही उस गोरिला की कम जोरी है और तभी वो सारे मिलकर डांस करने लगते हैं और मीला भी इसमें सामिल हो जाती है इसके बाद हम देखते हैं कि अब वो गोरिला भी उनका फ्रेंड बन चुका था और मीला मैक्स से कहती है कि वो भी एक ऐसी फैमली चाहती थी मैक्स उसे यकीन दिलाता है कि जल्दी से ये वेस्ट तुमारी पूरी हो सकेगी और इसके बाद वो एक दूसरे से अपनी फैलिंग से अर करते हैं इधर दूसरी तरफ मीला के पैरेंट्स उसके लेट हो जाने के करण उसे ट्रैक करते हैं और उसे देखते हैं कि वो मैक्स के साथ बैठी हुई थी मॉरलिन को इससे उस पर बहुत गुश्सा आता है और उसको लगता है कि इस वज़े से उनका सारा प्लैन फेल हो सकता है मैडुकस तुरंती उसे कॉंटेक्ट करता है और बताता है कि उसकी मॉम की तबियत बहुत ज़्यादा खराब हो गई है और उसकी तबियत तभी सही हो पाएगी जब वो एक्सपेरिमेंट पूरा होगा और वो तुरंती उससे गोरिला को उस लैब में लाने को कहता है और ना चाते हुए भी मिला को उनकी बात माननी पड़ती है मिला जल्दी से उस गोरिले को लेकर अपने पैरेंट्स के पास पहुँचती है लैब के अंदर आते ही मेडुकस उसे गोरिला को एक पॉर्ट में रखने को कहता है और उस पॉर्ट में जाते ही गोरिला वापस से बड़ा हो गया था मिला भाग कर अपनी मॉम के पास आती है और मेडुकस भी अपना एक्सपेरिमेंट सुरू करता है और फिर मॉंस्टर से निकली वो लाइफ इनरजी बीच में रखे उस सब्जेक्ट तक जाने लगती है मिला प्रे करने लगती है लेकिन वो देख पाती है कि उसकी मॉम तो उसके पीछे खड़ी है और वहाँ पर उसे पता चलता है कि वो सब्जेक्ट उसका एक रोबोटिक कलून है जिसे उसके पैरेंट ने उस मॉंस्टर की इनरजी से जिंदा कर दिया था वो बताते हैं कि सुरू से ही उनका प्लैन एक ऐसा रोबोट बनाने का था जो बिना सवाल के उनकी सारी बाते मान सके और उसे तो बस वो यूज कर रहे थे और आगे वो बताते हैं कि मिला तुमें एक स्टार नहीं बलकि एक अनात हो और तुम्हारा काम यहाँ पर खत्म हुआ वही दूसरी तरफ मॉंस्टर फैमली को मिला और गोरिला के गायब होने का पता चलता है यह देखकर मैक्स बहुत दुखी होता है क्योंकि मिला ने उसका भरोसा तोड़ा था लेकिन एमा उसे समझाती है कि साइद मिला को यह सब मजबूरी में करना पड़ा हो और वो उसे टेलिपोर्ट अस्पेल यूज करने को कहती है अस्पेल यूज करके जल्दी वो सब स्काइलिफ्ट में आ जाते हैं जहां मैक्स उस पर बहुत नाराज होता है मिला उन्हें सारी बात बताती है और एक बार फिर से वो लोग उस पर भरोसा करने लगते हैं इसके बाद वो नीचे मैंसर में आते हैं जहां पर वो रोबोट उनका पहले से इंतिजार कर रहे होती है ये देखकर मिला वापस से स्काइलिफ्ट को उपर ले आती है पर वो रोबोट भी उनका पीछा नहीं छोड़ती उसे रोकने के लिए मिला अपने स्रिंग गन निकालती है लेकिन इससे पहले कि वो उसे रोक पाई वो उसे किक करके नीचे गिरा देती है नीचे गिरने की वज़़ से स्रिंग गन मौस्टर फैमली के बैट्स के हाथ लग गई थी लेकिन तवी वो रोबोट मिला के बैग को उससे चीन लेती है और उसको नीचे गिरा देती है पर उसे बचाने के लिए मैक्स भी उसके पीछे कूच जाता है और मिला को एमुलेट की मदद से बचाने की कोसिस करता है लेकिन एमुलेट की पावर खत्मोने के कारण वो दोनों लैब में आकर गिरते हैं जहां वो रोबोट भी आ जाती है मिला मैक्स को अपनी फैमली को याद करने को कहती है और कहती है कि ऐसे तो हम इसे हरा नहीं पाएंगे जिसके बाद मैक्स ऐसा ही करता है और एमुलेट की मदद से वो वापस लिफ्ट में आ गए थे लेकिन वो देखते हैं कि रोबोट उनका पीछा छोड़ने के लिए बिल्कुल तयार ही नहीं है वो लोग एक एक करके रोबोट को हरानी की कोसिस करते हैं लेकिन वो सब को भगड़कर लैब में ले आती है तब ही मिला मॉस्टर फैमली से कहती है कि इतना प्यार देने के लिए सुक रिया इतना प्यार मुझे कहीं नहीं मिला जिससे मॉंस्टर फैमली भी बहुत ज़्यादा खुस होती है और बहुत ज़्यादा खुस होने की वज़े से ही अस्पेल का असर खत्म हो जाता है और वो सब वापस से अपने इंसानी रूप में आ जाते हैं तभी मैक्स की नजर उसके बैट्स पर पड़ती है और वो स्रिंग गन को लेकर उपर ही आ रहे होते हैं और मैक्स कीसी तरह स्टार्स फैमली का ध्यान भटकाने में लग जाता है तभी वो बैट्स वहाँ पर आ जाते हैं जिनसे मैक्स वो स्रिंग गन चीन कर स्टार्स फैमली के उपर सूट करने लगता है इस हमले से मैडूकस और मुर्लिन बहुत जादा छोटे हो जाते हैं जिसकी वज़त से लैब में बहुत जादा तबाही होती है और बाकी फैमिली सारे मॉंस्टर को आजाद करने में लग जाते हैं ये देखकर मैडूकस और मुर्लिन वहां से एक स्टार कॉप्टर में बैट क कौन है और वो तुरंंती रोबोट को Serring Gun से छोटा कर दीता है और मीला उसे एक Helmet में कैद कर लीती है तभी वो Dragula अपने bad look में वहाँ पर आकर उनके उपर हामला करने लगता है लेकिन Max उसे भी Serring Gun से छोटा कर दीता है पर तभी वो देखते हैं कि तबाही के वज़े से वो पूरा लैब नीचे गिरने वाला है मैक्स तुरंती सबको स्काइलिफ्ट में बैटने को कहता है और वो मीला रोबोट को बचाने के लिए उसके पीछे जा रही होती है तबी मैक्स सबको स्कायलिट में बिठा कर मीला के पीछे भागता है तबी वो रोबोट के पास पहुंच जाती है तबी वो देखती है कि फ्लोर के तूटने की वज़ा से मैक्स नीचे गिर रहा होता है लेकिन तभी वहाँ पर मीला आती है और मेक्स को वहाँ से बचा लीती है पर तभी पीछे से मीला के आँख पर रोबोट आपकर एक कपड़ा बांद इती है जिससे की मीला डिसबैलनस हो जाती है और वो दोनों गिरने लगते हैं लेकिन किसी तरह मैक्स उसे कॉपरेट करता और हुरुसे लेकर सीधा नीचे की तरह पाराम से उतर रहा हुता है। पर टब उसकी नजर एक कॉप्टर परपड़ती है जिससे अस्टार्स family आ रही थी। और किसी तरह मैक्स उसे वहां से बचा लीता है और वो रोबोट तूटकर हेलिकॉप्टर से जाठक राती है और वहीं पर खत्म हो जाती है और वहीं मैक्स और मीला आराम से नीचे उतर जाते हैं और इसी के साथ ये कहानी यहीं पर खत्म होती है तो वीडियो अगर फसंद आई हो तो प्लीज चैनल को सबस्क्राइब करके बेल आइकन जरूर दबालें